जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम suryagrahan की बात करेंगे। suryagrahan जो 4 दिसंबर को आज के दिन लग रहा है और इस suryagrahan की बात करेंगे तो ये suryagrahan वृश्चिक राशि और ज्येष्ठा नक्षत्र में लग रहा है। वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल हैं और ज्येष्ठा नक्षत्र के जो स्वामी हैं वो बुध हैं, यानी ज्येष्ठा नक्षत्र का स्वामित्व जो है बुध को प्राप्त है। तो इस तरह से जो लोग वृश्चिक राशि या ज्येष्ठा नक्षत्र में जन्मे हैं उन पर इस ग्रहण का विशेष रूप से प्रभाव देखने को मिलेगा। लेकिन ये प्रभाव वहीं पर ज़्यादा देखने को मिलेगा जहां पर ये suryagrahan दिखाई देगा। भारत में suryagrahan दिखाई नहीं देगा तो भारत में सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। इस suryagrahan के समय वृश्चिक राशि में जो suryagrahan लगेगा, सूर्य और चंद्रमा तो वृश्चिक राशि में होंगे ही और केतु वहां पर पहले से गोचर में है तो केतु भी होंगे और बुध भी आज के दिन यानी 4 दिसंबर के दिन वहां पर गोचर में होंगे। तो सूर्य और चंद्रमा और बुध और केतु चार ग्रह होंगे वृश्चिक राशि में जब ये ग्रहण लगेगा। ये एक पूर्ण ग्रहण होगा suryagrahan, और राहु की दृष्टि होगी क्योंकि राहु जो है वृषभ राशि में होंगे, यानी वृश्चिक राशि में ये ग्रहण लगेगा और वृश्चिक राशि में सूर्य और चंद्रमा दोनों ही होंगे और बुध भी होंगे और केतु भी पहले से यहाँ पर गोचर में है तो केतु भी होंगे और राहु वृषभ राशि में है तो राहु की दृष्टि भी होगी। तो सूर्य, चंद्रमा, बुध और केतु चार ग्रह एक साथ में होंगे और वृष और राहु केतु एक्सिस में होंगे तो यहाँ पर एक ग्रहण लगेगा। लेकिन ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा तो भारत में सूतक काल मान्य नहीं होगा। ये दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया, दक्षिणी अमेरिका और अटलांटिका में दिखाई देगा, इसलिए ये वहाँ के लोगों पर प्रभाव करेगा। भारत के लोगों पर इसका कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं होगा। लेकिन क्या है कि सूर्य तो एक ही है, तो सूर्य एक है इसलिए इनके प्रभाव से बचा नहीं जा सकता। इसलिए suryagrahan के दौरान थोड़ी बहुत सावधानी बरतने की सलाह जरूर दी जाती है। और वैसे तो suryagrahan का सूतक लागू नहीं होगा तो suryagrahan के नियम यहाँ पर लागू नहीं होंगे और कोई भी ऐसे नियम नहीं लागू होंगे कि भाई ग्रहण के समय सोना नहीं है या खाना बनाना नहीं है या खाना खाना नहीं है या गर्भवती स्त्रियों को इतना ध्यान रखना है, इसकी कोई आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन यह है कि इसके उपाय दुष्प्रभाव जो ग्रहण के होते हैं, suryagrahan का मतलब प्रभाव जो होता है, suryagrahan का प्रभाव घटाने के लिए आप उस समय पर धार्मिक कार्यों में लग सकते हैं, धर्म कर्म कर सकते हैं, दान पुण्य कर सकते हैं, अपने इष्ट देव का ध्यान कर सकते हैं। हालांकि वैसे तो भगवान के मंदिर के कपाट भी बंद हो जाते हैं, लेकिन सूतक नहीं लगेगा तो भारत में इसका कोई मतलब नहीं होगा। और वैसे आप उस समय धर्म कर्म, दान पुण्य, गीता का पाठ, रामायण का पाठ, किसी भी धर्म ग्रंथ का पाठ और अपने इष्ट की पूजा उपासना भी कर सकते हैं भारत के लोग। और जहाँ पर ये दिखाई देगा वहाँ सूतक मान्य होगा तो वहाँ पर सूतक के नियम भी मान्य होंगे। तो बात कर लेते हैं कि कुंभ राशि वालों को इस ग्रहण के क्या प्रभाव मिल सकते हैं।
तो कुंभ राशि का जो वृश्चिक राशि है वो दसम भाव है और दसम भाव में ग्रहण लगेगा। तो कुंभ राशि वालों के लिए ये शुभ परिणाम लेकर आएगा और आपके लिए ये शुभ है। आपको सफलता मिल सकती है, आपके व्यापार कारोबार में सफलता मिल सकती है, नौकरी में सफलता मिल सकती है, कार्यों में प्रतियोगिता, जैसे आप कोई कंपटीशन एग्जाम वगैरह अगर आज के दिन दे रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिल सकती है अगर आपने अच्छे से मेहनत की है। शत्रु और विरोधी परास्त रहेंगे, वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, उन पर आप हावी रहेंगे। आपकी सफलता की संभावनाएं मजबूत होंगी। आपको इस समय अपने पुराने विवादों को निपटाने की कोशिश करनी चाहिए, चाहे वो व्यापारिक हों या पर्सनल हों या पैतृक संपत्ति को लेकर हों या किसी ज़मीन को लेकर हों, तो वो विवाद इस समय आप चाहें तो निपटा सकते हैं, कोशिश करनी चाहिए आपको, उसमें आपको सफलता मिल सकती है। दसम भाव में ग्रहण लग रहा है तो दसम भाव पर कई ग्रहों का प्रभाव भी रहेगा, तो समाज में मान प्रतिष्ठा के साथ धन लाभ भी हो सकता है, प्रॉपर्टी से जुड़ी समस्याएं खत्म हो सकती हैं। तो इस तरह के कई परिणाम मिल सकते हैं। तो और ये जो ग्रहण है इसका जो समय रहेगा ये 4 दिसंबर 2021 दिन शनिवार को लगेगा और इस दिन अग्रहण मास कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है और ये suryagrahan 4 दिसंबर की सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से दिन में और दो दोपहर को तीन बजकर सात मिनट पर समाप्त होगा, यानी दस बजकर उनसठ मिनट से प्रारंभ होगा सुबह के समय भारतीय समय के अनुसार और तीन बजकर सात मिनट पर यह समाप्त होगा। और भले ही इसके नियम मान्य नहीं होंगे, लेकिन सूर्य एक है इसलिए थोड़ा सा प्रभाव तो सभी पर पड़ेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। और बाकी मैंने कुंभ राशि वालों को इसके क्या प्रभाव पड़ सकते हैं उसके बारे में चर्चा की है। तो मित्रों, आज जो ये suryagrahan है उसके बारे में मैंने कुछ चर्चा आपसे की। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।